आमार प्रोष्टोटा होलो जे आमार देर एई प्रिथी भी ते कैनो एतो धौर्मों स्रिष्टी होएचे आमार देर चार पाशे एतो बेशी धौर्मों कैनो मेरा नाम है राजेश्वर मैं नवी मुंबई निरूल से आया हूँ और मुझे यहाँ पर लेके आ रहा है मेरे दोस्त श्री अजीम मुल्तानी ने तो मैं एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता हूँ तो मेरा यह कहना है हम जो लोग बोलते हैं कि मैं हिंदू हूँ मुसल्मान बोलता है मैं मुसल्मान हूँ सिख बोलता है मैं सिख हूँ क्रिश्चन बोलता है मैं इसाई हूँ तो सब लोग अपने अपने धर्म का अपना परिचाई देते हैं तो मेरा सवाल ये है कि इस धर्म को बनाया किसने है और अगर बनाया है तो किस मकसद से बनाया है क्या हम सिर्फ एक धर्म को माननी सकते हैं जो कि इंसानियत धर्म है और कोई धर्म को न माने न हिंदू, न मुस्लिम, न सिख, न इसाई और किसी भी धर्म को कबूल करवाना क्या जरूरी है? मैं अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है और एक सवाल साथ में इसमें जुड़ा हुआ है सर्थ, मैं पुछना चाहूंगा इना किसी धर्म को कबूले बगर, क्या इनसान नेक और सई रास्ते पर चल नहीं सकता है? और ये जो अपने अपने धर्म के गुरू हैं, वो किस लिए अपने धर्म का प्रचार करते हैं? और किस मकस्द से करते हैं? ये मेरा प्रश्न है बाईसाब का बहुत अच्छा सवाल है कि लोग कहते हैं मैं हिंदू हूँ मैं मुस्लिम हूँ मैं सीख हूँ मैं इसाई हूँ तो ये धर्म को किसने मनाया धर्म होना चाहिए की सिर्फ बिल्कुल सही है धर्म होना चाहिए की और वो होना चाहिए इनसानियत भाई साथ पूछते धर्म होना चाहिए की फिर पूछते क्या धर्म को खबूल करना जरूरी है और क्या एक धर्म में मानना जरूरी है भाई साथ अपने अच्छा सवाल किया कि कोई कहता मैं मुस्लिम हूँ कोई कहता मैं हिंदू हूँ कोई कहता मैं हिसाई हूँ कोई के दर सुखूँ एधर्म को किसने बनाए राए और धर्म होना चाहिए एक अपका पहले भाग जो सावाल का बिल्कुल साइए कुरान में ला तला फरमाते सुरह अल-इमरान में सुरह नम्बर तीन आयत नम्बर उन्नीस में इन CIA इन दिना इनदे लाह ल-गंबर इस्थाम के निष्प ही दिन सी है वो है अपनी जिन्दगी अल्ला के खदा के ईश्वब के भगवाँ के एकामात के मताबक बसर करना तो दीन होना चाहिए एक ही ये इतने दीन किसने बनाया इनसानों ने बनाया हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा रब, हमारा इच्वर, हमारा भगवान, हमारा अल्ला, सिर्फ एक ही दीन बनाया, एक ही मख़ब बनाया, वो है अमन हासिल करना शांती हासिल करना सलामती हासिल करना अपने खालिक के एहकामात के मताबिक जिंदगी बसर करने के बाद इसलिए दीन, मजब, खालिख ने सिर्फ एक ही बेज़ा लेकिन वक्त के दौरान मिलावट होते गए मिलावट होने के वज़े से अल्ला ने दूसरे नभी बेज़े, दूसरे किताब बेज़े फिर मिलावट हुए और दूसरे पैगंबर बेज़े और एक किताब बेज़े उसे सही करने के लिए इस तरीके से अल्ला के रसूल मुम्मा सुर्वान सुर्माते हैं कि अल्ला ने इस जमीन पे एक लाग चौबीस जार पैगंबर बेज़े कई किताबे बेज़े आखरी किताब कुरान में लिखाए कि सुर्य राद में सुर्वान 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 सुर्व मुमाद bisa हमारे खाल सिर्फ ये एकी मध्वब भीजा हमने उसमें मिनावर पिर्दा कि मध्व का अगर सह e मानी ले हिंदू की क्या मानी हिंदू की मानी ये है कि जो इंसान हिंदू स्था ने रेता है जो इंडस वाली के इस सरफ रेता है उसे कहते हिंदू ये लफस सबसे पहले बार इस्तिमाल क्या था अर्बों ने हिंदुसानी के लिए इस लफस के एत्बार से मैं हिंदू हूँ उसके भाद लोगों ने का के ने हिंदू वो है जो गुच परस्ति करता हूं गलत है तो सही मानी हिंदू के मैं हिंदू हूँ इसाई के मानी क्या इसाई के मानी जो इसाई लिए सलाम के पेगाम पे अमल कर रहा है इसाई लिए सलाम ने जो चीज़ सिखा है उस पे अमल करता है मैं कहता हूँ कि मैं जो अपने आपको इसाई कहते है उससे जाज़ा इसाही हूँ क्योंकि मैं इसाही लिंचे लिए सलम के बातों पे और अमाल करता हूं, बनिजबद वो लोग जो अपने आपको इसाही कहते है तो उसलिए आसे मैं और पका इसाही हूं जो गो का मतलब क्या जो का मतलब वो जो खुदा से अल्ला से मौबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब आमल करें वाई साब आप अच्छे मुस्लमान बनने के लिए सबसे पहले आपको अच्छा इंसान बनने पढ़ेंगा अच्छा इंसान बनना मतलब एक मिसाल दे रहा हूं जो मैंने खल दिया था अच्छा इंसान बनना मतलब स्कूल पास करना अच्छा मुस्लमान बनना मतलब पीच डी, तो पीच डी करने के लिए पहले दस्वी तो पास करने पढ़ेंगा, दस्वी पास करने के बाद ही पीच डी कर सकते, आप बोरे दस्वी के बाद मैं खुश हूँ, नहीं, मैं पीच डी के बाद खुश हूँ, तो अच्छा मुसलमन बनने के लिए अच्छा इंसान प्रुद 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 या दोनों शरॉब के निशे में थे अस्ती पीद्थ इसलिए हमारा हालिक हमारा रभ कहता है शरामत पिआ आप किसमे मालेंगे inामतिये अरभ में अच्छा मुसल्मान बने के लिए रब की अबादत करना जरूरी है आपने पूछा कि कोई मजभ को फॉलो करना जरूरी है बिल्कुल अगर आपके पास रूल रेगुलेशन नहीं है आप जब स्कूल में जाएंगे आप बोलेंगे स्कूल के रूल्स को फालो करना ज़रूरी है क्या मैं एक दिन पीले कपड़े पेनूँगा एक दिन नीले कपड़े पेनूँगा एक दिन ला नहीं रूल फालो करो सब लोग साथ में A, B, C, D नहीं मैं A, C, D, B पढ़ूँगा Z पढ़ूँगा नहीं A, B, C, D, E, F, G काईदे से पढ़ो आप कोई काईदा फालो आप बोलेंगे रूल फालो करना ज़रूरी है मैं लेफ्ट हैंड पे चलाओंगा राइट हैंड पे चलाओंगा तो जब गाड़ी चलाने के लिए रूल फालो करने पड़ता है तो जिन्दगी बसर करने के लिए रूल फालो करेंगे ये जाहिल इंसान कहेंगा खुश्यार इंसान में और मैं समझता हूँ आप खुश्यार इंसान में गाड़ी चलाने के लिए रूल चाहिए, स्कूल में जाने के लिए रूल चाहिए, जिन्दगी बसर करने के लिए रूल ने, आप बोलेंगे मैं नाक में से खाऊंगा, चलेंगा ने मैं मूँ में से खाऊ, आप समझे रहें, तो ये हमारा खालिक, आप जब बिमार होते हैं, क इसके एकामात में चलने से वच्छे मुसल्मान बन सकते और सबसे ज्यादा सफ़त मुसल्मान बन सकते और इनसान बन सकते मैं पूछना चाता हूँ आप मानते है खालिक में खालिका मतलब मुझे नहीं पता बनाने वाला आप एक किश्वर में मनते हैं एक खुदा में मनते हैं या ने एक खुदा में मनते हैं मैं तो सभी जगा जाता हूँ मंदिर जाता हूँ मजजिद जाता हूँ लेकिन मैं किसी को मानता नहीं मैं भी मंदिर जाता हूं मैं भी मंदिर जाता हूं मस्जिद जाता हूं एक पावर जो है जो हमको रूल करती है मैं उस चीज़ को मानता हूं एक पावर दो पावर ने ना एक पावर जो है तो पुछ रहा हूं मैं एक पावर को मानते हैं दो पावर को मानते हैं मूर्थी मतलब वो पावर वाले को आप कम पावर दे रहे बराब गाना तो हिंदू मदब कहता है मूर्थी पूजा मत करो इसाई मदब कहता है मूर्थी पूजा मत करो खुरान कहता है मूर्थी पूजा मत करो एक पावर उसको पावर कहो इश्वर कहो को çıkar को खुदा को खुँआ लेकिन एक हैना के दो है एक है बेल्को ऊअllow फूल को मानते हैं उन्हें के विद्स परस्ती मूर्थी पुजा गलत है गलत तो है लेकिन मैं करता हूँ हाँ यही तो बाद है आप मांते है गलत अरम्दुलिल्ला करते वो जलते आ रहे हैं बच्पन से चलने आ हैं मेरे भर दाजा भी चैने लेकिन मैं जब स्कूल में जाता हूं डॉक्टर बन गया हम मुर्ति की पूजा करने के वज़े से मैं मानता हूं कि मैं गौड़ फियर हूं मुझे डर है मैं गलत काम से बच्टा हूँ हाँ गलत काम करते लेकिन गलत काम से बच्टे दोनों में टक्रा हूँ आप गलत काम से बच्टे फिर बोलते गलत काम करते मुर्ती की पुजा करने से मैं गलत काम से बच्टा हूँ आपने कहा मूर्ती पूजा करना गलत है मैं मूर्ती पूजा करता हूँ गलत काम से बचता हूँ तीनों में टकरा हूँ मैं हिंदी में जरा कम्जोर हूँ आपने कहा कि मूर्ती पूजा करना गलत है लेकिन फिर भी मैं करता हूँ और गलत काम से बचता हूँ दोनों कॉंटे डिक्टिंग है शराब पीना गलत है फिर भी पीता हूँ और गलत काम ने करता हूँ और पीऊँगा तो बलात कर करूँगा ना आप नहीं पीता हूँ अच्छी बात है अलहम्दुलिल्ला आपके वेद में लिखाई बाइबल में लिखाई पुरान में लिखाई तो क्यूं करते बचने का है तो उस पावर उस ताकत उस अल्ला उस खुदा उस भगवान के एकामात पे अमल करो मुर्ति पूज़ा करने से क्या मिलेंग आपको आप पुरान मजीद पढ़ो पुरान मजीद आखरे पेकामे उस पावर का तो अगर आप जानते हैं के मुर्ति पूज़ा गलत है तो गलत काम से का सही रस्ता मिल सकता है चोरी करना गलत है लेकिन मैं क्या करता हूँ चोरी करता हूं और गरीबों में बाटता हूं सही है गलत है चोरी करना गलत है अप मानते हैं क्या चोरी करता हूं लेकिन गरीबों में बाटता हूं अरे गरीबों में बाटने का तो महिनत करके बाटो ना चोरी करके महिनत मत करो महिनत करके महिनत करो और हलाल की कमाओ और गरी पूजा खलते हैं फिर क्यों करते हैं क्योंकि आपके पर दादा करते हैं मेरे पर दादा कहते हैं दुनिया चप्टी है लेकिन मैं कहता हूं दुनिया गोल है चप्टी है गोल आपके पर दादा क्या कहते है चप्टी के गोल गोली कहते है पर दादा आपके बाप दादा ने पर दादा गोली कहते हैं कभी हजार सार पहले बिल्कुल आपके दादा का नाम क्या था पता नहीं हाँ तो आप खाली है हुआ में फिक रहे हैं इनसानियत हजार सार पहले कहती थी, दुनिया चपति ये, आपके परदादा का नाम क्या है, दुनिया चपति ये? कोशिश करूंगा चोड़ने कि ये बाद ही ना ये मर्दानी वाद ही ना माशाला ये अच्छी बात है कि भाई साब मानते हैं एक पावर में एक खुदा में एक इश्वर में एक भगवान में बुद्परस्ती गलत है और कोशिच करेंगे इसको छोड़ने के आप मानते हैं कि महमद सुल्वाव सुल्व बेगमर है पता नहीं मुझा नहीं मात नहीं इसलिए मैं चाहूंगा कि आप कुरान मजीद पढ़िए मैं आपको कुरान मजीद का तर्जुमा दूँगा अंग्रीजी जानते तो अंग्रीजी में दूँगा झाल झाल